सो यहाँ पे एक और नोटिस आपको जारी किया जाएगा। ये जो आप लिस्ट देख रहे हैं नीचे में, और उस नोटिस में आपको ये बताया जाएगा कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं, कब क्या चीज़ें होंगी, क्योंकि यहाँ पे बहुत जल्दी दोस्तों आपको 31 मार्च तक किसी भी तरह से यहाँ पे नियुक्ति दे देना है। यहाँ पे गवर्नमेंट पूरी तरह से प्रतिबद्ध है और ये आपका कट ऑफ गया है। देखिए जनरल का, ये तो मैंने रात में ही दिखाया था और दो दिन पहले ये भी बताया था कि कट ऑफ हाई जाने वाला है, देख सकते हैं वीडियो में 127 तक हमने बताया था जनरल का, लेकिन ये तो उससे भी ज़्यादा गया है। तो सवाल ये है कि फिर ये तो दो गुना है, तो एक गुना आएगा तो कितना जाएगा, ठीक है। ये पूरा लिस्ट देखिए, ये लिस्ट है ना, तो आपका जिलेवार तरीका से ये आवंटन होगा। देख सकते हैं नीचे में लिखा गया है कि शॉर्ट लिस्टेड किए गए अभ्यर्थियों की सूची एवं दस्तावेज सत्यापन हेतु आवंटित जिला, ये आवंटित जिला है, इसी जिला में आपका दस्तावेज सत्यापन होगा। ये रोल नंबर दिया गया, पूरा बहुत ही लंबा लिस्ट है दोस्तों, ये देख सकते हैं। इसको अगर हम पूरा नीचे अगर करें तो ये आपको यहाँ तक आता है, ठीक है। ये देखिए 426 पेज का पूरा है, टीएसपी नॉन टीएसपी का है, और ये तो दिख भी नहीं रहा है, यहाँ बाईस हज़ार तक गया है, यहाँ बाईस हज़ार लिखा है ना, तो ये आपका टीएसपी का है। और जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे बाईस हज़ार जो लिखा गया था, ये आपको गैर अनुसूचित क्षेत्र का है लेवल वन का, और ये अनुसूचित क्षेत्र का छः हज़ार आठ सौ इकतालीस इसमें और ऐड किया गया है। तो यहाँ पर देखिए एक और बात कही गई नीचे में कि दस्तावेज सत्यापन एवं पात्रता जांच हेतु विस्तृत दिशा निर्देश, यानी कि एक और नोटिफिकेशन आएगा, कैलेंडर पृथक जारी किए जाएंगे। तो सवाल ये है कि अंतर कितने नंबर का रहेगा, ये तो दो गुना कट ऑफ है ना, तो दो गुना कट ऑफ ये है आपका 130 तक जनरल का गया है, तो एक गुना में कितने नंबर का अंतर रहेगा। सो फ्रेंड्स यहाँ पे अनुमान लगाया जा रहा है कि आपका जो एक गुना कट ऑफ होगा उसमें तीन से चार नंबर का, मैक्सिमम तीन नंबर का अंतर रहने वाला है। और यहाँ पे थर्ड ग्रेड नियुक्ति के लिए प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय ने दोगुने कट ऑफ को जारी कर दिया है और जिले भी अलॉट कर दिए हैं। जो कट ऑफ पार किए उनको 31 मार्च से पहले नियुक्ति देने की तैयारी है। दोस्तों तैयारी पूरी जोर शोर से चल रही है और 31 मार्च से पहले नियुक्ति आपको दे दी जाएगी। और यहाँ पे तीन चार दिनों में एक और नोटिफिकेशन आएगा जिसमें आपको अलग से बताया जाएगा किस तरह से डीवी होगा, किस तरह से जिले अलॉट किए जाएंगे, सारी चीज़ें उसमें आपको विस्तृत ढंग से बताई जाएगी। तो आपका कट ऑफ दोस्तों उम्मीदों से ज़्यादा ही आया है। लोग सोचे थे कि ज़्यादा से ज़्यादा 126 जाएगा, मैंने पहले भी बोला था कि 127 तक जाएगा, लेकिन 130 तक चला गया है। तो अगला जो कट ऑफ होगा दोस्तों वो आपका एक सौ तैंतीस तक आपका जनरल का जाने का संभावना बन रहा है, ठीक है। तीन नंबर का फ़र्क पड़ेगा, इससे ज़्यादा का नहीं, क्योंकि एक एक फिर बहुत काफ़ी नीचे खिसकने लगते हैं लोग, ठीक है। आ, यही चीज़ है दोस्तों, और देखते क्या होता है, कोई भी और खबर आएगी तो बताने का प्रयास करेंगे। तो अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नए वीडियो के साथ। तब तक।